औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर के अंदर हम लोग microsoft excel का आगाज़ करने जा रहे हैं। तो हम लोग microsoft excel के बारे में पढ़ेंगे कि microsoft excel को कैसे स्टडी किया जाता है या उसके ऊपर कैसे काम किया जाता है, उसे क्यों यूज़ करते हैं। पहले एक बात ज़हन में रख लें कि हमारे जितने भी अकाउंटेंट्स हैं, जो लोग ज़्यादातर सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल नहीं करते, वो अपना ज़्यादातर जो काम है वो microsoft excel के ऊपर मैनेज करते हैं। तो अगर हम लोगों ने अपने अकाउंट्स को या होम बजट को या स्कूल के रिजल्ट्स को या स्कूल के बजट को मैनेज करना है तो उसके लिए हम लोग microsoft excel का इस्तेमाल करते हैं। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। स्टूडेंट, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो आपके पास इन टाइम पहुंच सके। डियर स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर के अंदर हम लोग सबसे पहले सीखेंगे जी एक्सेल को ओपन कैसे करते हैं। तो हम लोग microsoft excel 2019 को स्टार्ट करेंगे। इसको ओपन करने का तरीकाकार ये है कि आपने स्टार्ट में जाना है और यहाँ पे सर्च के अंदर जाके आपने ई एक्स सी एल लिखना है। लेकिन शर्त यह है कि आपके पास पहले से आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होना ज़रूरी है। अगर ये इंस्टॉल नहीं होगा तो आप लोग इसको ओपन नहीं कर सकते। इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल करने के बाद आपने इस आइकन पे क्लिक करना है तो आपका जो microsoft excel है ये ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपके पास ये फॉर्मेट आ जाएगा। आज के लेक्चर के अंदर हम लोग चेक करेंगे जी रोज और कॉलम्स क्या होते हैं, स्क्रॉल बार क्या होती है, टैब क्या होता है, रिबन्स क्या होते हैं, क्विक एक्सेस टूल बार क्या होती है, नेम बॉक्स क्या होता है, फार्मूला बार क्या होता है, जूम कैसे करते हैं, शीट किसे कहते हैं, फाइल नेम किस क्या का क्या मतलब है, मूविंग अराउंड द वर्कबुक, हम लोग एक वर्कबुक के अंदर कैसे मूव करते हैं इसको भी हमने देखना है। वर्कशीट्स होती हैं आपके पास, सिंपल डाटा एंट्री कैसे होती है, रेंज को कैसे सिलेक्ट करते हैं और फाइल को सेव कैसे करते हैं। स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग ये मेरे माउस को देखिएगा, ये मेरा माउस अभी इस जगह पे है। तो आप जिन लोगों ने पहले वर्ड पढ़ा हुआ है उनको पता है कि इसको हम लोग क्या कहते हैं, क्विक एक्सेस टूल बार कहते हैं। जहाँ पे ये बुक वन लिखा हुआ है ये हमारा शीट नेम होता है, इसके जो हमारी फाइल है उसका नाम होता है। यहाँ से हम लोग अपनी जो वर्कशीट है उसको मिनिमाइज कर सकते हैं, इसको मैक्सिमाइज कर सकते हैं और यहाँ से क्लोज कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे ये एफ है इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये जो सारी चीज़ सेलेक्ट होगी है ये इसे हम लोग कॉलम कहते हैं। और जैसे मैं यहाँ पे फोर के ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये जो सारी चीज़ है इसे हम लोग रो कहते हैं। उसके बाद आप किसी भी बॉक्स के ऊपर क्लिक करें तो क्लिक करने के बाद आपके पास इसका एड्रेस आ जाएगा। ये हमारे पास क्या होता है, ये नेम बॉक्स होता है। ये नेम बॉक्स के अंदर हमारा जो सेल का है उसका एड्रेस आता है। तो हर सेल का एड्रेस होता है। इन केस अगर आपने वैसे ही जज करना है तो आप सिंपली ऐसे जज कर सकते हैं कि कॉलम नंबर आपका कॉलम नेम एफ है और रो नंबर कितना है, फाइव है। तो जहां पे ये इन दोनों इंटरसेक्ट कर रहे होते हैं वो जो एक्चुअल उसका क्या होता है, उसका नेम होता है। तो आप इस सेल पे क्लिक करें तो यहाँ से आपको पता चल जाएगा आपके जो सेल है उसका नाम एफ फाइव है, ठीक है। और उसके बाद ये जो चीज़ होती है ये हमारा फार्मूला बार होती है। हमने कोई भी फार्मूला लिखा हुआ है उसको देखना है तो हमें वो यहाँ से नजर आएगा। आगे वाले लेक्चर्स के अंदर हम लोग इसकी प्रैक्टिस भी करेंगे, उसको चेक भी करेंगे। इससे आप नीचे करें तो आपको ये यहाँ पे नजर आ जाएगा। तो कॉलम्स, रोज और आपको सेल्स का पता चल गया है, नेम बॉक्स का भी आपको पता चल गया है और फार्मूला बार का भी पता चल गया है। स्टूडेंट्स, ये जो होम होता है, इंसर्ट होता है, पेज लेआउट होता है, फार्मूला होता है, ये जो होते हैं ये हमारे टैब्स होते हैं और इन टैब्स के अंदर हमारे पास क्या होती हैं, डिफरेंट कमांड्स होती हैं जिनको हम लोग ज़रूरत के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं, इनको यूज़ किया जाता है। ये हमारा फाइल है, फाइल के अंदर आपके पास ये डिफरेंट ऑप्शंस हैं जिसके ऊपर save as, save, print, close accounts वगैरह की ऑप्शंस होती हैं, इनको हम लोग यूज़ करते हैं। अभी इन्होंने यहाँ पे इस वर्जन के अंदर इसका नाम फाइल रखा है। इससे जो पहले जो वर्जन थे उनके ऊपर यहाँ पे ना उसका ऑफिस का आइकन्स बनाता था, पिक्चर बनी आती थी, उस पर क्लिक करते थे तो हमारे पास ये ऑप्शंस आ जाती थी। लेकिन अभी हम लोग फाइल के ऊपर क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये ऑप्शंस आ रही हैं। उसके बाद अगर आप लोगों ने शीट को जूम करना है तो आपके पास यहाँ पे देखिएगा कि ये जूम इन हो रहा है, यहाँ से जूम आउट हो रहा है। ये देखें, यहाँ से जूम को इंक्रीज किया जा रहा है, यहाँ से हम लोग इसको जूम को कम कर रहे हैं। हमारे पास दो तरह की स्क्रॉल बार होती हैं, एक पहली स्क्रॉल बार है, इससे हम लोग इसको वर्टिकली मूव कर सकते हैं, ये दूसरी स्क्रॉल बार है, इससे हम लोग इसको हॉरिजॉन्टली मूव कर सकते हैं। ये नीचे मेरे पास यहाँ पे शीट होती है, हम लोग यहाँ से एक से ज़्यादा शीट्स को ऐड कर सकते हैं अपने पास, ठीक है। इन शीट्स को हम लोग यहाँ से स्क्रॉल भी कर सकते हैं। जब आपने डिफरेंट शीट्स पे काम किया हो तो यहाँ पे आपके पास अगर शीट्स बहुत ज़्यादा हो जाएं, हम लोग इस यहाँ पे सपोज कर मैं ज़्यादा करता हूँ, शीट्स ऐड करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास एक से ज़्यादा शीट्स बन गई हुई हैं। अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि आपके पास ये बटन आ गया है, ठीक है। इस बटन के आप जब राइट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ से सारी शीट्स नजर आ रही हैं। तो आप जिस शीट के ऊपर क्लिक करके ओके करेंगे आप फौरन उस शीट पे आ जाएंगे। यहाँ देखें, मैं दोबारा यहाँ पे राइट क्लिक करता हूँ, राइट क्लिक करने के बाद शीट वन पे क्लिक करता हूँ और इसे ओके करता हूँ तो मैं शीट वन पे आ गया, ठीक है। इस तरह अगर आप लोग अपने शीट्स के अंदर डिफरेंट जगहों पे बड़ी आसानी के साथ मूव कर सकते हैं। उसके बाद आप लोगों ने सिंपल डाटा एंट्री करनी है तो आप किसी भी बॉक्स के ऊपर क्लिक करें, किसी भी चीज़ पे क्लिक करें और लिखना शुरू कर दें तो वहाँ पे लिखा जाएगा। जैसे यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जी, कंप्यूटर लिखता हूँ, तो ये देखें आप, तो आप सिंपली डाटा एंट्री जहाँ पे है आपका कर्सर, जहाँ पे आपका बॉक्स है वहाँ पे आप टाइपिंग शुरू कर दें तो उसके अंदर आपका जो डाटा है वो हो जाएगा, लिखना शुरू हो जाएगा या वहाँ पे नजर आ जाएगा आपके। उसके बाद आप लोग डिफरेंट चीज़ों को सिलेक्ट करें, ठीक है, वो आपकी जो नेम रेंजेस होती हैं, जो चीज़ों की रेंज होती है, वहाँ पे ये शो होता है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे आए फाइल के अंदर, किसी भी फाइल को आपने सेव करना है तो सेव के बटन पे क्लिक करें और ये आपके पास पूछा है जी आपने कहाँ पे सेव करना है, मैंने डेस्कटॉप पे सेव करना है, ठीक है। डेस्कटॉप पे क्लिक करें, फाइल का नाम रखता हूँ मैं, इसे लिखते हैं जी lecture one L C one, ठीक है। और यहाँ पे आपके पास ये डिफरेंट ऑप्शंस होती हैं, ठीक है। आप लोग सी एस वी फाइल में इसको सेव कर सकते हैं, जो आपकी रिक्वायरमेंट है आप लोग उसके अंदर सेव कर सकते हैं। वैसे बाय डिफॉल्ट जो है आपका, इससे पहले जो था वो एक्स एल एस था, आजकल एक्स एल एम चल रहा है इसका। तो हम लोगों ने इस फाइल को जो है बाय डिफॉल्ट एक्सेल वर्कबुक के तौर पे ही सेव करना है। वैसे आपने अगर आपको ज़रूरत है पीडीएफ में सेव करना है पीडीएफ में कर लें, सीएसवी में सेव करना है सीएसवी में कर लें, वो आपकी मर्जी है। इसको आप सेव कर लें तो ये आपके पास सेव हो गई। एक बात स्टूडेंट्स ध्यान में रखिएगा कि ये जो कंप्लीट है मेरे पास, इस कंप्लीट का नाम वर्कबुक है और वर्कबुक के अंदर मल्टीपल शीट्स होती हैं। मैं जब कोई भी microsoft excel की फाइल खोलूंगा तो मेरे पास वर्कबुक ओपन होती है, ठीक है। और एक वर्कबुक के अंदर हमारे पास क्या होती हैं, मल्टीपल शीट्स होती हैं जिनको हम लोग इस्तेमाल करते हैं। तो आज के लेक्चर के अंदर मैंने स्टूडेंट्स आपको introduction करवाया इसका कि ये कैसे का, क्या होता है, इसके डिफरेंट चीज़ों के क्या नाम है, इसको हम लोग कैसे यूज़ करते हैं। बाकी नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मुलाकात होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरा लेक्चर जो है ये समझ में आ गया होगा। अगले लेक्चर तक मुझे इजाज़त दें। बहुत शुक्रिया स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।